कॉंटेंट इस किंग आपने सुने ही होगा लेकिन क्या वाकरी कॉंटेंट किंग है जी हाँ, keyword research हम करते हैं इसलिए कि हमें understanding ये हो जाए कि लोग क्या search करते हैं हमें demand understand करनी होती है ताकि उसके gains हम content generate करें लेकिन content generate करने पर focus है कि generate करेंगे तो ही लोग कुछ पढ़ेंगे और पढ़ेंगे तो ही Google उसमें rank कर पाएगा so Google को index करने के लिए content चाहिए बगार content के Google website index भी नहीं कर सकता so indexing basically होती क्या अगर आपने पहले discuss किया है so indexing basically आपका content ही index होता है और Google जब ये देखता है कि आपके content पे क्या है वो तब ही Google लोगों को दिखा पाता है कि जो आप search कर रहे हैं वो इस website पर पढ़ा हुआ है इसमें हमने जरूर ये बात की कि meta tags भी होते हैं लेकिन meta tags head section में रहे जाते हैं जो के HTML में हमने जिकर किया था लेकिन ये head section Google के लिए और browsers के लिए हैं इसमें जो भी information होती है वो Google या browser या दूसरे search engines पिक करते हैं हमें content के लिए body section देखना होता है body में जो भी आप लिखेंगे वो publicly, visually लोगों को नज़र आएगा जो लोग देख सकते हैं वो content सारा लोगों को जो भी आप यहां लिखते हैं वो नज़र आता है हमें ये पता है कि सब कुछ HTML में होता है लेकिन visually जो browsers हैं वो HTML को दिखाते हैं वो उसको proper form में दिखाते हैं Google जो करता है crawl वो basically आपको content है अगर आपको content नहीं होगा तो वो आपको नहीं pick कर सकेगा बहुत बड़ा मसला लोगों को लगता है content create करना क्योंकि लोगों को यह लगता है content important नहीं है या बहुत hectic है लिखना या investment करना इस पर फाइदा नहीं है यह जाद रखें कि अगर आप SEO करना चाहते हैं तो आपको अच्छी SEO के लिए अच्छा content चाहिए अच्छे content के लिए एक और बड़ा problem यह होता है कि लोगों को समझ नहीं आती कि content होता क्या है या उनको यह पता ही नहीं है कि content की कितनी forms हैं और वो किस किस तरह से अच्छा content लिख सकते हैं so content से मुराद सिर्फ text नहीं है content में आपका images और videos और दूसी चीज़ें भी शुमार होती है so अगर आप content में सिर्फ text की बात करें तो mainly दो sections बनते हैं content के जो कि आपकी website के structure के मताबिक ही होते हैं इनमें पहला section तो static content है static content से क्या मुराद है static content वो content होता है जो आपकी regular pages के अपर होता है जैसे कि home page या services page या product page या about या contact ये page रोजाना change नहीं होते हैं इसमें जो भी आप content लिखते हैं वो normally static करता है static से मुराद वो एक जैसा ही रहता है उसमें जादा रदो बदल नहीं होती वो change नहीं होता हाँ आप उसको update कर सकते हैं वक्तन फुक्तन लेकिन आप उसको रोज update नहीं करते हैं आपके जो product है वो साल पहले भी वी वैसी थी वो साल बाद भी वैसी है लेकिन अगर आप इंचेंज किया तो मेबी आप एक साल बाद या कुछ महीन और बाद आप उसको update कर सकते हैं so static content में आपको regular content आता है लेकिन digital में हमारे पास एक opportunity ये भी है कि हम regularly अपने article लिख सकते हैं जिसको हम blog बोलते हैं तो ये blog content जो है ये basically आपके articles होते हैं और इन articles की different form हो सकती है उन articles में क्या क्या possible है for example आप article लिखना चाहें तो आप useful article लिख सकते हैं अगर हम मिसाल ने mobile store की तो mobile store में अगर मैं mobile store चला रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे पर regular audience आती रहे तो मैं चाहूँगा कि मैं regular content create करता रहूँ उसमें बहुत content तो static content रहेगा for example कोई mobile phone लाँच हुआ या कोई नई mobile की company आई है तो उसके अब हमने जो भी pages बनाए उसके अब मैंने content जो लिखा वो वही का वहीं रहेगा लेकिन जैसे जैसे mobile आते जाएंगे जो भी कर लें वो तो change नहीं होंगे तो mobile जैसा लाँच हुआ वो content उसका static ही रहेगा हला कि मैं पाजी opportunity है कि मैं रोज़ाना एक article लिख सकता हूँ या मैं हर हफटे एक article लिख सकता हूँ उन ही mobile के बारे में लेकिन different angles है वो कैसे possible है let's suppose जैसे कि मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि top 10 mobile पाकिस्तान में कौन से है मैं हर महीने एक list लिखना शुरू कर दूँ कि top 10 mobiles of the month या मैं हर हफटे लिखना शुरू कर दूँ top 10 mobiles या top 5 mobiles of the week तो उससे क्या होगा कि मैं content create कर सा चला जाओंगा और ये content dynamic content है यानिके इसकी life बढ़ भी सकती है ये life इसकी कम भी हो सकती है लेकि इसका आप static content इस तरह से नहीं कह सकते क्योंकि blog content जो है वो normal static नहीं रहता blog आपका dynamic रहता है हाँ ये भी possible है कि अगर आप top 10 products of the month या top 10 phones of June, July या किसी भी महीने के आप लिखेंगे तो उस महीने के लिए वो content change नहीं होगा लेकिन next जब article लिखेंगे तो automatically update हो गया so blog को आप dynamic content के तोड़ पर लेंगे blog dynamic होता है वो रोजाना change भी हो सकता है वो जितनी frequency से आप change करना जाएं वो दिन में जज़ना भी change हो सकता है so मिसाल लेते हैं अगर news अख़वारों की अगर आप देखें तो newspapers के जो website है उसमें दिन में बहुत ज़रा खबरें बहुत तहीं से आती है तो content पूरे ज़रा change होता रहता है उसमें static content बहुत काम है static content काम इसलिए है अपनी website के लिए किस तरह से लिखना है क्योंकि content वेरी करता है business to business उसमें आप static content भी लिख सकते हैं उसके वाद आप dynamic content में जा सकते हैं जिसमें आप blogs के अपर जा सकते हैं या मजीद content यानि कि images और videos भी create कर सकते हैं so जैसे से आप content create करेंगे Google आपको ज्यादा index कर पाएगा और आपके ज्यादा pages को उपर दिखा पाएगा so एक और example मैं आपको देता हूँ अकसर लोग कहते हैं कि जी हम news media को hire करेंगे या PR firms को hire करेंगे अपनी information अख़बारा में शपवाने के लिए अकसर आपने देखा होगा आपके clients के साथ या आपके साथ कि आपको अख़बार वालों को या उनको news वालों को आपको बुलाना पड़ता है और आप फिर उनको कभी expect करते हैं कि शायद वो आपकी खबर लगा दें लेकिन आप ऐसा क्यों नहीं करते आप अपनी company की खबर खुद लगाएं अपने ही ब्लॉग पे आप एक section बना लें news का या company news का आप उसमें जो भी आपकी company activity होई किसी की birthday होई आपने कोई training organize करवाई आपने करें trip किया या आपने कोई promotion दी या कुछ भी आपकी team आपका असासा है जो basically अगर आप उसको promote करना चाहे तो आपके पास news section एक बेतरी section है जहाँ पर आप उनके interview कर सकते हैं आप उनकी कामों की तारीफ कर सकते हैं आप अपने clients को ये बता सकते हैं कि हम किस तरह से अपने काम को लेते हैं ये different अंदाज हैं जिसमें आप content लिख सकते हैं इसकी अगर आप depth में जाएंगे तो आपको बेशुमार topic मिलेंगे लेकिन मैं चाहता था कि आपको कुछ updates बताऊं कि किस तरह से लोग फस जाते हैं कि content हम क्या लिखें कैसे लिखें समझ नहीं आती लेकिन content की बहुत सारी examples हैं जो आप लिख सकते हैं और ये एक बहाना होता है Google को दोबारा अपने website पर बलाने का और लोगों को जादा content दिखाने का एक और example भी मैं आपको दे सकता हूँ जिसमें entertainment के element आप आप दाल सकते हैं जरूरी नहीं है कि अगर आप एक serious company हैं तो आप उसको seriously, serious content ही लिख सकते हैं आप अपने user को देखते हुए अपना content अपडेट कर सकते हैं और उसमें entertaining post आज सकते हैं आप कोई story post बना लें कोई meme post बना लें लेकिन ये बस धियान रखें कि जो भी content आप लिखें आप का content किसी को hurt नहीं करना चाहिए किसी को blackmail ना करे किसी को किसी की बुराई ना करे क्योंकि वो फिर legal issues हो सकते हैं अगर आपने किसी की बनामी की है वो आप पर defamation का case कर सकता है defamation basically एक legal term है जिसमें अगर आप किसी की बनामी करते हैं और अगर वो उसका नुकसान हो सकता है तो आप से charges claim कर सकता है so content लिखने में आपके बस पूरी अज़ादी है आप हर तरह से हर angle से content लिख सकते हैं और बलकि आपको लिखना चाहिए क्योंकि जब आप try करेंगे तब ही आपको पता चलेगा कि आपकी audience क्या पसंद करती है सिर्फ एक चीज़ का ख्याल लखना है कि आपने किसी का नुकसान नहीं करना कि आपकी बात से किसी की बुराई नहीं हो अगर आपने करनी भी है किसी की तरह से बात तो आप direct किसी को hit ना करें आप एक general term में बात करेंगे और आप यह कि content लिखेंगे तो उस पर आपको नुकसान नहीं होगा तो आखरी बात कि अगर आप content लिख रहे हैं तो कोशिश करें content में सिर्फ text के अपर focus ना करें आप images के अपर भी बात करें आप videos भी बना सकते हैं और इसको आप अपनी videos पर जब अपनी website पर डालेंगे तो ultimately वो एक engagement create करेंगा और लोग पसंद करेंगे इसको और जब लोग पसंद करेंगे तो वो बार-बार आपकी website पर आएंगे